बिना मशीन, बिना बिजली खर्च करे हुए झटपट से सिर्फ तीन मिनट में मलाई से घी बनाने का बिल्कुल नया और आसान तरीका। पूरे यूट्यूब में आज से पहले आपको ये मेथड किसी ने नहीं बताया होगा। आप भी जब देखेंगे ना कि घी बनाना इतना आसान है तो ज़रूर सोचेंगे, यार क्यों इतना तामझाम करना, क्यों फालतू के बर्तन गंदे करना, मेहनत करना, यही तरीका ना अपनाया जाए, फटाफट से मिनटों में मलाई से घी बनाया जाए। तो आज मैं आपके साथ बहुत बढ़िया तरीका लेकर के आई हूँ, वीडियो पूरा वॉच करिएगा। तो इसके लिए मैंने ले ली है यहाँ पर पंद्रह दिन की मलाई। जब भी आप मलाई को स्टोर करें कुछ चीज़ों का ध्यान रखिएगा, इससे मलाई एक महीने की भी स्टोर करेंगे तो ख़राब नहीं होगी और उससे आप और भी चीज़ें बना पाएंगे। तो जब भी आप दूध गर्म करें, इस तरीके की छन्नी आती है ना मार्केट में, इसको ढक दीजिए और ठंडा होने के बाद फ्रिज में रख दीजिए। और जब ठंडा हो जाएगा ना दूध तो इससे खूब मोटी सी मलाई ऊपर आ जाएगी। तो फ़िलहाल अभी ये दूध मैंने फ्रिज में नहीं रखा है, मैं सिर्फ बता रही हूँ। और इस तरह से जो जाली वाला स्पैचुला होता है ना, उसकी मदद से आप जितनी भी मलाई है उसको निकाल करके एक कटोरे में या टिफ़िन में रखते जाइए। और इस टिफ़िन को या कटोरे को आपको स्टोर करना है फ्रीज़र में। याद रखिए फ्रीज़र में करना है। आराम से एक डेढ़ महीने की मलाई भी बिल्कुल बढ़िया सुरक्षित बनी रहेगी। और जब मलाई से मक्खन बनाना हुआ तो इसको थोड़ी देर पहले निकाल के बाहर कर लिया। तो अब ये जो मलाई मैंने ली है ना, ये बिल्कुल चिल्ड है, यानी कि एकदम ठंडी है। फ्रीजर से मैंने बाहर कर लिया था ताकि ये थोड़ा सा जम जाती है ना तो वो जमे ना, थोड़ा सा इतने फॉर्म में आ जाए कि हम इसको आसानी से निकाल सकें। बट होनी चाहिए बिल्कुल ठंडी मलाई। तो मलाई को ट्रांसफ़र कर लेते हैं हम एक परात में, या ऐसे बर्तन में आपको ट्रांसफ़र करना है जो थोड़ा सा फैले मोहे का हो, बस ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो ये देखिए दो कटोरी में मैंने मलाई इकट्ठी की थी। मैंने क्या, मेरी मम्मी करती है हमेशा इकट्ठी, तो उनके तो पाँच छः सात कटोरे हो जाते हैं जब वो मलाई से घी बनाती हैं। बट मैंने दो कटोरे उनसे ले लिए थे, आपके लिए वीडियो शूट करना था। तो बस अब हम क्या करेंगे, इस मलाई को हमने ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसी चम्मच की मदद से थोड़ा सा मलाई को हल्का सा इस तरह से मैश टाइप का कर देंगे। इससे अगर थोड़े बहुत बड़े बड़े टुकड़े होंगे ना मलाई के, तो वो ख़त्म हो जाएंगे और थोड़ा सा ये एक सार हो जाएगी। तो अब देखिए बिल्कुल भी इसमें मलाई की जो गांठें हैं या जो जमी हुई गांठें हैं बिल्कुल भी नहीं है, ये एक सार हो गई है। अब हम लेंगे एक कटोरी, इस तरीके की कोई भी कटोरी ले लीजिए। देखिए कितना आसान तरीका है, सिर्फ तीन मिनट के अंदर। आप बिल्कुल टाइमिंग देख के इसको करिएगा, तीन मिनट के अंदर अंदर सारा घी बन के तैयार हो जाएगा। सॉरी, घी नहीं मक्खन, ठीक है। तो हमें क्या करना है, कटोरी को इस तरह से अच्छे से फेंटना है, कटोरी से मलाई को फेंटना है। मलाई ठंडी होनी चाहिए। आप जब ठंडी मलाई को हाथों से भी फेंटेंगे ना तब भी बहुत जल्दी मक्खन आ जाएगा, लेकिन ठंडी मलाई को हाथों से हैंडल हम करने में बहुत दिक्कत होगी, हाथ हमारे ठंडे हो जाएंगे, इसलिए हम यहाँ पर एक कटोरी का यूज़ करेंगे। और आप देख सकते हो मैंने कुछ ही सेकंड, लगभग आधा मिनट ही फेंटा और मलाई का जो टेक्सचर है वो लगभग क्रीम टाइप का हो गया, एकदम क्रीमी सा हो गया है और मलाई थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है।
तो धीरे धीरे जब आप इसको फेंटते जाएँगे ना तो लगभग एक से डेढ़ मिनट में ही आपको लगने लगेगा कि मलाई थोड़ी गाढ़ी हो गई है और आपको इसे फेंटने में थोड़ी सी दिक्कत होने लगी है। क्योंकि जब ये बटर बनता है ना मलाई से फेंटने में तो थोड़ा सा ये थिकनेस आ जाती है जिससे आपको ज़ोर लगाना पड़ता है। और आप देखिए बातों ही बातों में मुझे दो मिनट भी नहीं हुए और मलाई का टेक्सचर बिल्कुल चेंज हो चुका है और ये मक्खन के जैसा दिखने लगा है, एकदम दानेदार सा होने लगा है। लेकिन अभी हुआ नहीं है तो हम इसको साइड से भी लेते जाएँगे कॉर्नर से, ताकि कहीं भी छूटे ना हिस्सा कोई सा भी। और इस तरीके से साइड से हम मैश करना शुरू करेंगे। हम गोल गोल नहीं घुमा पा रहे हैं क्योंकि ये बहुत ही सख्त टाइप की हो गई है तो हम इसको किनारे से इस तरह से मैश करते जाएँगे। ये देखिए, और कितना एकदम टेक्सचर इसका चेंज हो गया है। अब हम एक स्पून की मदद से किनारे वाले पोर्शन को बीच में कर लेंगे ताकि कोई पोर्शन रह ना जाए मलाई का, और वापस से हम कटोरी की मदद से इसको रगड़ेंगे। और आप देख सकते हो मलाई का टेक्सचर लगभग पूरी तरह चेंज हो चुका है, एकदम मक्खन बन गया है। और यहाँ पर मुझे इसको इस तरह से मसलते हुए लगभग ढाई मिनट का समय आराम से लग गया है। तो जब ये मक्खन बन जाएगा ना, एकदम दानेदार हो जाएगा, तो इसमें हल्की सॉफ्टनेस आ जाएगी, क्योंकि इसमें जो पानी होता है ना, ये पानी छोड़ने लगता है जब मक्खन बन जाता है। और फाइनली आप देख सकते हैं मलाई से मक्खन बनके तैयार हो गया है। एक ही बर्तन में हमने बिना कोई झंझट के, ना मशीन पे बर्तन गंदे करना, आमतौर पर हम मिक्सी पे बनाते हैं या किसी अदर चीज़ से बनाते हैं तो वो बर्तन बहुत गंदे होते हैं जिनको क्लीन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो देखिए हमने बस हल्का सा ही इसको कटोरी से आ, मैशी किया या घुमाया और मक्खन बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है।
हो गया है ना बिल्कुल फ्रेंड्स दानेदार।
देखिए आप इसका टेक्सचर से समझ सकते हैं। और अब ये काफ़ी सॉफ्ट भी हो गया है, नरम सा हो गया है। तो बस अब हम इसको चलाना बंद कर देंगे और हमारा फाइनली मक्खन बन करके हो गया है बिल्कुल तैयार। बिल्कुल नई ट्रिक है, आपने पूरे यूट्यूब में कहीं नहीं देखी होगी ये ट्रिक, इतनी आसान सी। बस एक बर्तन चाहिए बड़ा सा और एक चाहिए कटोरी। अब हम इसको समेट लेंगे। लेकिन अभी मैं आपको दिखाती हूँ थोड़ा सा। देखिए इसमें हल्की सी सॉफ्टनेस है, थोड़ा थोड़ा सा पानी भी या दूध कह लीजिए जो निकलता है वो दिख रहा है। लेकिन ये सॉफ्ट है तो हमें इसको थोड़ा सा टाइट करना है ताकि ये पिघले ना। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे एकदम ठंडा यानी कि फ्रिज का चिल्ड पानी। तो बिल्कुल ठंडा पानी डालना है। ठंडे पानी से क्या होगा कि ये जो पिघल रहा है ना गर्माहट की वजह से, तो ये पिघलेगा नहीं और एकदम समेट जाएगा एक साथ। आप इसको जब उठाएँगे ना तो बहुत आसानी से उठा जाएगा। तो आप ज़्यादा कम कैसे भी पानी डाल सकते हो। तो हम इसको अच्छे से इतना पानी डाल लेंगे कि मक्खन अच्छे से डूब जाए पूरे पानी में और अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ठंडा हो जाए। तो थोड़ा सा मक्खन लेके मैंने चेक किया तो देखिए कितने अच्छे से सिमट रहा है, बिल्कुल भी पिघल नहीं रहा है। तो बस अब क्या है, फटाफट से हम इसके गोले बना लेते हैं। लीजिए हमारा मक्खन है बिल्कुल तैयार, गोलू मोली सी बॉल बन करके तैयार हो गई है। और इसी तरह से हम सारा समेट करके अच्छे से एक गोला और बना लेते हैं। आप चाहे तो इसको छन्नी में छान लीजिए तो आपको बहुत ही आसानी हो जाएगी, बट मैं इसको और बर्तन गंदे नहीं करना चाहती, तो इसी तरीके से मैं थोड़ा सा परेशान हो लूँगी इसको समेटने में और कंप्लीट कर लेती हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने एक मक्खन का गोला और बना लिया है। अब थोड़ा बहुत इसमें साइड्स में लगा हुआ है तो इसको भी हम निकाल लेते हैं।
अब ये जो मक्खन है ये तो पूरा निकल गया। अब ये जो दूध बचा है ना, इसको आपको फेंकना नहीं है। वैसे तो आप इसकी पनीर बना सकते हो, पिछले वीडियो में मैंने पनीर बनाना सिखाया था, बट आज मैं पनीर नहीं बना रही हूँ, मैं इससे बहुत ही स्पेशल चीज़ बना रही हूँ, देखते जाइए। हम क्या करेंगे, इस पूरे ही दूध को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
तो ये जो मैं आपको दो रेसिपी और बना के दिखा रही हूँ ना, ये आप तभी करिएगा जब मलाई अच्छी हो, ख़राब ना हो, मलाई से स्मेल ना आ रही हो। जैसे मैं फ्रीज़र में इकट्ठा करती हूँ ना, तो महीने भर की भी मलाई ख़राब नहीं होती है, तब आप इसको बना सकते हैं। अगर मलाई ख़राब ली है तो मत बनाइएगा, इसको फेंक दीजिएगा। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है दही का जामन, ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक छोटी चम्मच जामन लेंगे और इस दूध में डाल देंगे, अच्छे से कर देंगे हम मिक्स। तो हम इस दूध से बनाने वाले हैं बढ़िया टेस्टी सा दही। तो अब हम इसको क्या करेंगे, ढक करके सिर्फ तीन से चार घंटे के लिए रख देंगे। ये वाला जो दूध है ना, इससे दही बहुत जल्दी जम जाता है। तो जमने के बाद मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी कि कैसा दही बना है और इस दही का इस्तेमाल आप आराम से कढ़ी में, ढोकला, इडली, किसी भी चीज़ में कर सकते हो। तो इसको हम साइड में रख देते हैं और ये तैयार है हमारा मक्खन, घर का शुद्ध मक्खन। तो इस मक्खन को आप ब्रेड के साथ भी खा सकते हो, जैसे बाज़ार से लेकर आते हो। फिलहाल हम तो आज घी बनाने वाले हैं, तो फटाफट से कढ़ाई को रख देते हैं हम गैस पर और फ्लेम बिल्कुल हाई कर देंगे ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए मलाई। तो मलाई मेल्ट हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको हम बढ़िया से पकाएंगे। घी को आप बढ़िया धीमी आंच में पकाएंगे ना तो उतना ही लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है, ये इसकी विशेषता होती है। तो यहाँ पर जल्दबाजी नहीं करना है ताकि अच्छे से घी जो है पकते समय ही कड़क जाए। तो बस इस तरह से हम इसको बीच बीच में चलाते हुए अच्छे से पका लेते हैं। तो यहाँ पर लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं और घी आपको ऊपर नज़र आने लगा होगा, ये देखिए। अब आप यहाँ पर थोड़ा सा चाहे पान का पत्ता डाल सकते हो अगर ज़्यादा क्वांटिटी में घी बना रहे हो, ठीक है। अगर स्टोर करने के लिए तो पान के पत्ते से क्या होता है, बढ़िया खुशबू बनी रहती है और घी साल भर तक ख़राब नहीं रहता है, ऐसी दानेदार बना रहता है। या अगर कम क्वांटिटी में है, बहुत ज़्यादा तो नहीं, फिर भी आप चाहते हो ख़राब ना रहे, तो इसमें आप डाल दीजिए दो लौंग, सिर्फ दो, इतने घी के हिसाब से, ठीक है। ज़्यादा घी बना रहे हैं तो चार भी डाल सकते हो। और बस अब हम इसको लगभग दो तीन मिनट तक और अच्छे से पकाएंगे। तो यहाँ पर लगभग दो मिनट और हो चुके हैं और आप देख सकते हो घी से कितनी तेज़ी से झाग निकलने लगा है। जब झाग निकलने लगे तो समझ लीजिए कि घी जो है बिल्कुल फाइनल स्टेज पर चल रहा है, यानी कि लगभग बन ही गया है। और बस इस स्टेज पर आपको छोड़ना बिल्कुल नहीं है, लगातार चलाते जाना है और गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर लेनी है, वरना ये ऊपर आ सकता है घी सारा, इसलिए लगातार चलाना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा जो घी है ना मलाई से बनके बिल्कुल तैयार है। अगर मैं इसको थोड़ा सा और पकाती तो नीचे ये जो मैयर बचा है ना, या खुरचन आप बोल सकते हो, ये थोड़ा सा आपको लाल नज़र आता। बट मुझे एक रेसिपी और बनानी है, घर के लिए ही बनानी है, तो मैंने इसको थोड़ा सा बचा रहने दिया। ये देखिए, ये और भी लाल हो जाता, थोड़ा सा घी और निकल आता इससे। बट मैं इतनी कंजूसी नहीं करने वाली क्योंकि घर के लिए ही दूसरी रेसिपी बनेगी, तो थोड़ा सा मैं इसको बचे रहने देती हूँ। अब हम घी को ठंडा होने देते हैं।
और ठंडा होने के बाद इस घी को हम एक छन्नी की मदद से एक कांच के कंटेनर में निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया सुनहरे रंग का घी बन करके तैयार हो गया है। ये सुनहरा इसलिए बना, इसमें थोड़ा सा गाय के दूध की मलाई भी थी, इसलिए इसका कलर थोड़ा सा पीला हो गया है। अगर भैंस के दूध की बनाते तो वो एकदम प्योर सफ़ेद ही रहता। तो इस तरीके से हम इसको बढ़िया से निकाल लेते हैं। तो लीजिए, हमारा घी बन करके बिल्कुल तैयार है। तो इस खुरचन को वापस से हम कढ़ाई में डाल देते हैं और इस खुरचन से हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई। आप पहचान नहीं कर पाएंगे कि घी के बचे खुरचन से इतनी स्वादिष्ट मिठाई भी बन सकती है। तो फिलहाल हम इसकी लौंगें निकाल देते हैं। अब लौंग का काम ख़त्म हो गया है। तो लीजिए, ये घी जो है बन करके तैयार है और ये घी लगभग मुझे लग रहा है कि 400 ग्राम से कम नहीं है। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ और यहाँ पर जो खुरचन था ना, हम गैस को ऑन कर देंगे। और यहाँ पर मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। क्या क्या लिया है बता देती हूँ। काजू, बादाम, पिस्ता और थोड़े से मेलन सीड्स थे, यानी कि तरबूज के बीज थे। आपके पास पोस्ता दाना हो वो भी डाल सकते हो, या जो जो ड्राई फ्रूट्स ना हो आप रहने दीजिए, जो जो हो वो वो डाल सकते हो, ठीक है। तो इससे क्या है, थोड़ा सा रिच फ्लेवर आएगा ड्राई फ्रूट्स डालने से। अब इन ड्राई फ्रूट्स को ना खुरचन के साथ थोड़ा सा भून लेते हैं लगभग आधा मिनट के लिए। अब मैंने ले लिया है यहाँ पर एक कप दूध और दूध को हम अच्छे से खुरचन के साथ मिक्स करेंगे। और जैसे ही आप मिक्स करेंगे ना, तुरंत देखेंगे इसका टेक्सचर बिल्कुल मावे के जैसा हो गया है। और टेक्सचर ही नहीं हुआ है फ्रेंड्स, खाने में भी बिल्कुल मावे जैसा टेस्ट आता है, एकदम मावेदार, बहुत ही टेस्टी। और अब बस हम इसको थोड़ा सा पकाएंगे, थोड़ा सा थिक होने तक पकाना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये पहले से थोड़ा गाढ़ा हो गया है, एकदम रबड़ी के जैसा। अब मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कप गुड़। यहाँ पर आप चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हो, बट खुरचन जो होता है ना, गुड़ के साथ बहुत मज़ा आता है। कई बार मैं चीनी से भी बनाती हूँ, तो आपकी इच्छा है। अब हम गुड़ को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम एक से डेढ़ मिनट के लिए और पकाएंगे, क्योंकि जब हमने गुड़ डाला ना तो ये थोड़ा सा ढीला हो गया, यानी कि हल्का सा गीला टाइप का हो गया। तो वापस इसको हमें थोड़ा सा गाढ़ा होने तक पकाना है। तो लीजिए, ये थोड़ा सा थिक हो चुका है। अब हम इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे जिससे हमारी मिठाई की क्वांटिटी भी बढ़ जाएगी और खाने में स्वाद भी बढ़ जाएगा। ये मैंने ले लिया है आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि नारियल का बुरादा। ऐसे टेस्ट और भी बढ़िया हो जाएगा। तो बस इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम फ्लेम कर देंगे बिल्कुल हाई हाई फ्लेम पर बस पंद्रह बीस सेकंड के लिए इसको और हम अच्छे से पकाएंगे ताकि ये थोड़ा सा और थिक हो जाए। तो लीजिए, हमारा मिठाई के लिए मिश्रण बिल्कुल तैयार हो चुका है बन करके। गैस को बंद कर देते हैं, ये काफ़ी थिक हो गया है। और फटाफट से इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक प्लेट में। प्लेट, ट्रे, कोई सा भी बर्तन में कर लीजिएगा। और ग्रीस वगैरह करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये मिठाई घी घी की बनी हुई है। तो बस इसको थोड़ा सा हम एक सा कर लेते हैं, स्मूथ कर लेते हैं और ऊपर से थोड़े से हम मेलन सीड्स और डाल देते हैं। यहाँ पर काजू से भी आप गार्निश कर सकते हो। और मिठाई को हम ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद ये अपने आप ही सेट हो जाएगी। और अगर आपको जल्दी है तो पंद्रह मिनट के लिए आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं।
तो ठंडा होने के बाद मिठाई काफ़ी अच्छे से सेट हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। तो आप अपने मन मुताबिक कैसे भी छोटे बड़े पीस करना चाहते हैं, कर सकते हैं। तो लीजिए भाई, बचे हुए खुरचन से तैयार है हमारी मलाई वाली बर्फ़ी। बहुत ही टेस्टी, एकदम नए स्वाद की। फ्रेंड्स, आपने कई तरह की बर्फ़ी खाई होगी, लेकिन ये स्वाद तो आपको हलवाइयों के यहाँ भी नहीं मिलेगा। बिल्कुल मज़ेदार लगती है, मुझे तो बहुत पसंद है। कभी मैं इसके लड्डू बना लेती हूँ, कभी बर्फ़ी बना लेती हूँ। अब यहाँ पर देखिए पाँच छः घंटे बाद दही भी जम गया है अच्छे से, और अब मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए कितना परफेक्ट दही बना है। तो जो इसमें एक्स्ट्रा पानी हमने मिलाया था ना, वो बाउल में नीचे रह जाएगा, दही दही ऊपर आ जाएगा। तो इस दही का इस्तेमाल आप ढोकला, इडली, कढ़ी किसी भी चीज़ में कर सकते हैं। तो बस लीजिए, घी भी तैयार, मिठाई भी तैयार, दही भी बन गया। अब क्या चाहिए, कितना आसान सा तरीका है। तो भाई आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.